रज़वी किताब घर, पेज नंबर 151 मुकाशफ़तुल क़ल्ब, बाब 23 हुकूक वालिदैन और सिले रहमी। फरमाने इलाही है, अल्लाह से डरो जिसके नाम पर मांगते हो और रिश्तों का लिहाज रखो। फरमाने इलाही है तो क्या तुम्हारे यह ढंग नज़र आते हैं कि अगर तुम्हें हुकूमत मिले तो तुम ज़मीन पर कितना फितना व फसाद फैलाओ और अपने रिश्ते कतौ कर दो। यह वह लोग हैं जिन पर अल्लाह ताला ने लानत फरमाई, जिन्हें हक के सुनने से बहरा और हक के देखने से अंधा कर दिया। फरमाने इलाही है, जो अल्लाह से किए हुए वादा तोड़ता है तोड़ते हैं और जिस चीज़ के मिलाने का रब ने हुक्म दिया है उससे कतए ताल्लुक़ करते हैं और ज़मीन के फसाद मचाते हैं, वह नुकसान में है। फरमाने इलाही है, जो लोग अहदे खुदाबंदी को तोड़ते हैं और जिस चीज़ के मिलाने का रब ताला ने हुक्म दिया है उससे कतई ताल्लुक़ करते हैं, उनके लिए लानत खुदा खुदाबंदी और बुरा ठिकाना है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात सहीहैन में मज़हरत मज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अल्लाह ताला मखलूक की पैदाइश से फ़ारिग हो गया तो कराबत रिश्तेदार ने खड़े होकर अर्ज़ किया, मैं तुझसे कतई रहमी रिश्ता तोड़ने की पनाह चाहती हूँ। रब ताला ने फरमाया, क्या तू इस बात पर राज़ी है कि जिसने तुझसे ताल्लुक़ छोड़ा मैं उससे ताल्लुक़ छोड़ूंगा और जिसने तुझसे कतई कर लिया मैं उसे कता कर दूंगा कर दूंगा। उसने कहा, मैं राज़ी हूँ। हज़रत अबी बकरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने से मरवी है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बगावत और कतई रहमी दो ऐसे गुनाह हैं जिन पर दुनिया और आखिरत में अजाब दिया जाता है। सहीहैन में है कि कतई रहमी करने वाला जहन्नम में नहीं जाएगा। मुसनद अहमद में है, इंसानों के अमाल हर जुमेरात को पेश किए जाते हैं, मगर कतई रहमी करने वालों का कोई अमल मकबूल नहीं होता।